Hello student, welcome to AF channel. आज हम Flamingo बुक का first chapter the last lesson detail में स्टडी करेंगे, क्योंकि CBSE बोर्ड क्वेश्चन पेपर में Flamingo बुक से दो प्रोज एक्सट्रैक्ट आने हैं, जिसमें से एक एक्सट्रैक्ट आपको अटेम्प्ट करना है, वो भी होगा सिक्स मार्क्स का। अगर आपने इस बुक को डिटेल में रीड नहीं किया, स्टडी नहीं किया, तो आपको वो एक्सट्रैक्ट सॉल्व करने में खासी परेशानी हो सकती है। तो वीडियो के लास्ट तक आप बने रहिए, क्योंकि हम इस वीडियो में इस चैप्टर को पूरी तरह से डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे और हर सिचुएशन को पॉइंट बाय पॉइंट आपको समझाते जाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपना ये वीडियो। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। The last lesson के जो ऑथर हैं फ्रेंच नॉवलिस्ट और short story writer Alphonse Daudet है। लास्ट लेसन का जो बैकग्राउंड है ये फ्रैंको प्रशियन वॉर 1870 से 1871 के बीच में हुआ और जिसमें फ्रांस को प्रशिया ने डिफीट किया। उस समय प्रशिया जर्मनी, पोलैंड और ऑस्ट्रिया के कुछ पार्ट्स को मिलाकर एक कंट्री हुआ करता था और उस वक्त फ्रांस के दो डिस्ट्रिक्ट एल्सेस एंड लॉरेन इसके कब्जे में आ गए थे। तो कहानी का बैकग्राउंड इन्हीं दो डिस्ट्रिक्ट को लेकर है और इस कहानी का छोटा बच्चा नरेटर है जो कि तकरीबन नौ या दस साल का है और जो स्कूल जाया करता है। और थीम की अगर बात करते हैं तो इसमें मेजर थीम है कि किस तरह से वॉर के टाइम में जो रियल सफ़रर होते हैं वो छोटे बच्चे और कॉमन पीपल होते हैं और सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट उनके एजुकेशन पर पड़ता है। और दूसरा थीम है कि हमको सभी को अपनी मदर टंग से प्यार करना चाहिए, अपनी मदर टंग को हर हाल में सीखना चाहिए। और सबसे ज़्यादा अच्छी थीम हमको इस चैप्टर में लगती है कि एक टीचर और स्टूडेंट को हमेशा लर्निंग के टाइम पर सीरियस रहना चाहिए। टीचर को अपना हंड्रेड परसेंट देना होगा और उसके साथ ही साथ स्टूडेंट्स को भी अपना हंड्रेड परसेंट देना होगा। चलिए आइए इस चैप्टर को शुरू करते हैं। I started for school very late that morning and I was in great dread of a scolding.
मैं उस दिन बहुत देर से स्कूल के लिए चला और मुझे पूरा डर था डांट खाने का, dread of scolding, specially because M Hamel had said that he would question us on participles. ख़ास तौर से क्योंकि एम हेमल जो हमारे फ्रेंच टीचर थे, उन्होंने पहले ही कह रखा था कि वो हमसे ग्रामर में पार्टिसिपल पर क्वेश्चंस पूछेंगे। And I did not know the first word about them. और मुझे तो एक शब्द भी नहीं आता था क्योंकि I was never serious. For a moment I thought of running away and spending the day out of doors. एक पल को ख्याल आया कि चलो भाग चलते हैं, बाहर अपना दिन बाहर बिताते हैं। It was so warm, बहुत अच्छा मौसम था, गर्मी थी। सो ब्राइट, सनी डे था। The birds were chirping at the edge of the woods, और जंगल के किनारे चिड़िया पक्षी चिर्पिंग चहचहा रहे थे। And in the open field back of the saw mill, और खुले मैदान में आरा मशीन के पीछे the Prussian soldiers were drilling, क्योंकि प्रुशियन सोल्जर्स ने कब्जा कर लिया था हमारे डिस्ट्रिक्ट पर, तो वो अपना ड्रिलिंग कर रहे थे, यानी मार्च पास्ट कर रहे थे। It was all much more tempting than the rules of for participles. ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा टेम्पटिंग थी for the than the rule for participles. जो पार्टिसिपल्स के रूल्स हैं उनसे कहीं ज़्यादा टेम्पटिंग थी, मुझे अट्रैक्ट करनी थी। But I had the strength to resist, लेकिन कहीं से मेरे अंदर इतनी हिम्मत थी कि मैं उनको, उन सब चीज़ों को छोड़ता हुआ and hurried off to school, मैं तेज़ी से स्कूल की तरफ बढ़ा। When I passed the town hall, there was a crowd in front of the bulletin board. जैसे ही मैं टाउन हॉल के पास से निकला तो वहाँ बुलेटिन बोर्ड जिस पर सारे नोटिस और ऑर्डर आया करते थे, बहुत सारी भीड़ लगी थी। For the last two years all are the all our bad news had come from there. पिछले दो साल से सारी की सारी बुरी खबरें, बुरी न्यूज़ उसी बुलेटिन बोर्ड से हमको पता पड़ती थी। जैसे the lost battles, हम लड़ाई हार गए, the draft, उनके नए नए rules, the orders of the commanding officers, हमारे ऊपर जो कमांडिंग ऑफिसर्स फोर्स ने कब्जा किया हुआ था उनके orders. And I thought to myself without stopping, मैंने अपने आप से सोचा मन में बिना रुके हुए, what can be the matter now, अरे भाई अब क्या मैटर हो सकता है। Then as I hurried by as fast as I could go, the blacksmith, तभी मैं जैसे ही जितना तेज मैं चल सकता था मैं चला, तभी पीछे से ब्लैक स्मिथ, लोहार, वॉचर, उसका नाम वॉचर था, who was there with his apprentice, जो अपने चेले के साथ, अपने लर्न लर्निंग अप्रेंटिस के साथ वहाँ था। He was reading the bulletin board. Called after me, पीछे से आवाज़ लगाता है, don't go so fast bub, you will get to your school in plenty of time. अरे इतनी तेज तेज कहाँ जा रहे हो, कहाँ भागे जा रहे हो ब्रदर, तुम अपने स्कूल आराम से पहुँच सकते हो। I thought he was making fun of me. मुझे लगा कि वो मेरा मजाक उड़ा रहा है क्योंकि मैं ऑलरेडी बहुत लेट हो चुका था। And reached M Hamel's little garden all out of breath. मैं सोचता हुआ तेज़ी से एम हेमल ने जो स्कूल के बाहर एक छोटा सा गार्डन लगाया हुआ था वहाँ तक पहुँच गया था, ऑल आउट ऑफ ब्रेथ, सांस नहीं आ रही थी पूरी तरह से हाफते हुए। Usually when school began there was a great bustle. Generally जब भी कभी स्कूल स्टार्ट होता था तो ग्रेट बसल, बहुत शोर सुनाई देता था बाहर, which could be heard out in the street, गली तक शोर आया करता था। The opening and closing of desk, desk का खुलना बंद होना, लेसन रिपीटेड इन यूनिसन, बच्चों का एक साथ, छोटे बच्चों का अपने लेसन को, अल्फ़ाबेट को रिवाइज करना, very loud with our hands over our ears to understand better. बच्चे इतना तेज़ तेज़ पढ़ते थे कि हमको अपने कानों पर हाथ रखने होते थे अच्छी तरह से अपनी क्लास में समझने के लिए। And the teacher's great ruler rapping on the table, और टीचर्स का वो ज़ोर ज़ोर से रूलर को रैप करना, टेबल पर बजाना। But now it was all of still, लेकिन आज बहुत शांति थी, सब कुछ शांत था। I had counted on the commotion to get to my desk without being seen. Actually इससे पहले मैं लेट होता था तो मैं जो शोर होता था उसके भरोसे आराम से अपनी डेस्क तक पहुँच जाता था, कोई मुझे देख भी नहीं पाता था इतने शोर में। But of course that day everything had to be as quiet as Sunday morning. लेकिन उस दिन यानी आज के दिन सब कुछ बहुत ही चुप था, शांत था, जैसे कि आज संडे हो, स्कूल बंद हो। Through the window I saw my classmates. जब मैंने विंडो के थ्रू झांका तो देखा कि मेरे क्लासमेट्स सारे बैठे थे, ऑलरेडी इन their places, अपनी अपनी जगह बैठे थे। And M Hamel walking up and down with his terrible iron ruler under his arm. जिस आयरन रूलर से हमारी मार लगाते थे या पनिश करते थे, M Hamel already up and down movement कर रहे थे उस रूलर को अपने हाथ में लिए। I had to open the door and go in before everybody. मुझे अब दरवाज़ा खोलना था और सबके सामने ही जाना था। You can imagine how I blushed and how frightened I was. आप इमेजिन कर सकते हैं, सोच सकते हैं कि मैं कितना शर्मिंदा हुआ और कितना डरा हुआ था।
But nothing happened. मैं अंदर गया, कुछ नहीं हुआ। M Hamel saw me and said very kindly, M Hamel ने मुझे देखा और बहुत प्यार से बोले, go to your place quickly little Franz. अरे फ्रेंच, छोटे फ्रेंच, अपनी जगह पर जाओ। We were beginning without you. अरे हम तो तुम्हारे बगैर ही लेसन शुरू करने वाले थे। I jumped over the bench and sat down at my desk. मैं उछल कर अपनी बेंच पर बैठा और अपने डेस्क पर बैठ गया। Not till then when I had got a little over my fright, जब मैंने अपने डर पर काबू पा लिया, I had got a little over my fright, did I see that our teacher had on his beautiful green coat his frilled shirt. मैंने देखा कि मेरे टीचर बहुत ही खूबसूरत हरा कोट पहने थे और अपनी फ्रिल्ड शर्ट पहने थे, अपनी फ्रिल्ड शर्ट पहने थे यानी झालरदार शर्ट पहने थे। And the little black silk cap, और ब्लैक सिल्क कैप लगाए हुए थे। ऑल एम्ब्रॉयडर, सभी अच्छी तरह से कढ़ाई हुई बुनी हुई थी। That he never wore except on inspection and prize days, और इस तरह की ड्रेस वो कभी भी नहीं पहना करते थे, सिर्फ इंस्पेक्शन डे पर या प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन डे पर पहना करते थे। Besides the whole school seemed so strange and solemn, और इसके अलावा पूरा की पूरा स्कूल बहुत ही अजीब और बहुत ही गंभीर दिखाई दे रहा था। But the nothing but the thing that surprised me most was to see on the back benches that were always empty. और सबसे ज़्यादा अजीब जो सरप्राइज मुझको किया वो ये था कि पिछली बेंचें जो हमेशा खाली रहा करती थी, the village people sitting quietly like ourselves, उस पर गांव के लोग हमारी ही तरह चुपचाप बैठे थे। Old Hauser with his three cornered hat, एक बूढ़ा ओल्ड हॉजर था जो कभी स्कूल नहीं गया, वो भी अपने थ्री कॉर्नर्ड हैट, अपने एक अजीब से हैट के साथ वहाँ था। The former mayor और retired mayor, the former post master, भूतपूर्व post master, retired post master and several others besides, और इसी इन्हीं की तरह से और भी लोग, गांव के लोग वहाँ थे। एवरीबडी लुक्ड सैड, हर कोई दुखी था। And Hauser had brought an old primer, और हॉजर तो एक पुरानी प्राइमरी की बुक लेकर आया था, अल्फ़ाबेट्स वाली। थम्ड एट the edges, उसके पेज बुरी तरह से मुड़े हुए थे। And he held it open on his knees, और उसने अपने घुटनों पर इसको खोल कर रखा था। With his great spectacles lying across the pages, अपने मोटे मोटे चश्मों से उसको पढ़ने की कोशिश कर रहा था। While I was wondering about it all, जब मैं इन सब के बारे में सोच ही रहा था, M Hamel mounted his chair, और एम हेमल अपनी चेयर पर बैठ गए, be seated. And in the same grave and gentle tone, और उसी गंभीर आवाज़ में, जेंटल टोन में, which he had used to me, अक्सर मुझसे ऐसी सीरियसली बात किया करते थे, said, My children, this is the last lesson I shall give you. मेरे बच्चों, ये मेरा आखिरी लेसन है जो कि मैं आज आपको दूंगा। The order has come from Berlin to teach only German in the schools of Alsace and Lorraine. Berlin से ऑर्डर आ चुका है कि अब एल्सेस और लॉरेन के स्कूल्स में सिर्फ जर्मन पढ़ाई जाएगी। The new master comes tomorrow, और आपके नए टीचर कल आ जाएंगे। This is your last French lesson, ये आपका आखिरी फ्रेंच लेसन है। I want you to be very attentive, और मैं चाहता हूँ कि बी वेरी अटेंटिव, ध्यान से पढ़ें। What a thunder clap these words were to me, और ये शब्द मेरे ऊपर एक तरह से एक लाइटनिंग की तरह से, एक वज्रपात की तरह से, थंडर क्लैप की तरह से थे। बहुत बड़ा धक्का लगा मुझको। ओह द राइचस, अच्छा ये दुष्ट लोगों का काम है, राइचस मीन्स दुष्ट। That was they had put up at the town hall, ये उन्होंने टाउन हॉल के नोटिस बोर्ड पर लगाया था। That was the news. My last French lesson, why? मेरा आखिरी फ्रेंच लेसन क्यों भाई? I hardly knew how to write, I should never learn it any more. मैं तो अभी ढंग से लिखना भी नहीं जानता और अब मुझे आगे सीखना नहीं चाहिए। I must stop here, मुझको यहाँ रुकना होगा। देन तब ओ आओ how sorry I was for not learning my lessons, और तब मैं इतना दुखी था कि मैंने अपने लेसन्स को ढंग से क्यों नहीं सीखा। क्यों? For seeking birds eggs, enjoyment के लिए कभी बर्ड्स के एग्स लेने चले गए, और going sliding on the Saar, Saar is the French river name, और कभी वहाँ नदी पर चले गए। My books that had seemed such a nuisance a while ago, मेरी सारी किताबें जो कि मुझे बोझ लगा करती थी, न्यूजेंस लगा करती थी, सो हैवी टू कैरी, बहुत भारी लगा करती थी ले जाना। My grammar and my history of the saints, मेरी ग्रामर की बुक और संत लोगों के बारे की history, were old friends now, और अब वो सारी की सारी बुक्स मेरी दोस्त लगने लगी थी। That I couldn't give up, और जिनको कि मैं नहीं छोड़ सकता था। एंड एम हैमल टू, और एम हैमल भी। The idea that he was going away, that I shouldn't never see him again, ये सुनकर भी कि वो अब जा रहे हैं और मैं उनको अब कभी नहीं देख पाऊँगा, made me forget all about his ruler and how cranky he was. सब कुछ भुला दिया, वो कितने टेरिबली रूलर से हमको पनिश किया करते थे और वो कितने सनकी थे, क्रैंकी ही वाज, सब कुछ भूल गया मैं। पुअर मैन, ओह बेचारे। It was in honour of this last lesson that he had put on his fine Sunday clothes, and now I understood why the old village men were there. अब मेरी समझ में आया कि अपने लास्ट लेसन के, लेसन के सम्मान में उन्होंने इतने अच्छे संडे क्लोथ्स मीन्स अपनी पार्टी ड्रेस, अच्छे कपड़े पहने थे, just to give the respect to his last lesson. और अब मेरी समझ में आया, now understood why the other village man were there on the back benches, back of the room. क्यों वो सारे के सारे विलेजर्स पीछे बैठे थे? It was because they were sorry too, इसलिए क्योंकि वो भी बहुत ज़्यादा दुखी थे, क्षमा प्रार्थी थे। That they had not gone to school more, वो भी कभी स्कूल नहीं गए। It was their way of thanking a master for his forty years of faithful service and of showing their respect for the country that was theirs no more. और ये उनका अपना तरीका था अपने टीचर को रेस्पेक्ट शो करने का, क्योंकि फोर्टी ईयर्स से, चालीस साल से एम हेमल हमको फ्रेंच लैंग्वेज सिखा रहे थे, उनकी ईमानदारी, पूरी ईमानदारी, पूरी अपनी सर्विस दे रहे थे, और अपनी कंट्री को रेस्पेक्ट शो करने का उनका एक तरीका था जो कि अब उनकी नहीं रही थी। हुआ क्या था, Lawrence and Alsace and Lorraine, they were already captured by the Germans. While I was thinking of all this, I heard my name called. जब मैं सब कुछ ये सब कुछ सोच रहा था तभी मेरा नाम पुकारा गया, मैंने सुना अपना नाम। I heard my name called. It was my turn to recite. अब अब मेरे टर्न था बुक को पढ़ने का, चैप्टर को पढ़ने का। What would I not have given to be able to say that dreadful rule for the participle all through very loud and clear. मैंने क्या कुछ नहीं दे दिया होता किसी को कि ये जो पार्टिसिपल्स के रूल हैं वो बहुत ही लाउड और क्लियर पढ़ लेता, एंड विदाउट वन मिस्टेक, बिना किसी मिस्टेक के। मैंने क्या कुछ दिया था, लेकिन हुआ क्या, ऐसा कुछ नहीं हुआ। But I had got mixed up on the first words. जैसे ही पढ़ना शुरू किया, पहले ही शब्द पर, पहले ही वर्ड्स पर मैं अटक गया। एंड स्टूड there, और चुपचाप डर के मारे खड़ा रहा। Holding on to my desk, my heart beating, desk को पकड़े खड़ा रहा, मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। And not daring to look up, और इतनी भी हिम्मत नहीं थी कि मैं ऊपर देख सकूं। I heard M Hamel say to me, मैंने एम हेमल को मुझसे कहते हुए सुना, I won't scold you little Franz. Franz उस लड़के का नाम है। मैं तुमको आज डांटूंगा नहीं little Franz. You must feel bad enough, तुमको बहुत ही बुरा फील करना चाहिए। सी how it is, देखो ऐसा कैसे हुआ। Every day we have said to our self, bah I have plenty of time. हर दिन हम स्टूडेंट्स पता है क्या बोलते हैं, हम लोग क्या बोलते हैं, बहुत टाइम है हमारे पास, I have plenty of time, बहुत टाइम है मेरे पास। I will see learn it tomorrow, I will learn it tomorrow, मैं इसको कल सीख लूँगा। This is the nature of the student. बहुत टाइम है, कोई बात नहीं है, अभी एग्ज़ाम कहाँ है, बाद में तैयारी कर लेंगे, कल सीख लेंगे, परसों सीख लेंगे। And now you see where we have come out. और इस सोच के चलते आपने देखा कहाँ आ गए हम? आह, that's the great trouble with Alsace. यही समस्या है एल्सेस के साथ, ये एक सिंबॉलिक है, यही समस्या है हम सबके साथ, ये इसको यूनिवर्सलाइज कर रहे हैं। She puts off learning till tomorrow. हम एल्सेस वासी क्या करते हैं? सब लर्निंग को हाँ ठीक है कल कर लेंगे, we never take it seriously, कल सीख लेंगे, बहुत टाइम है। Now those fellows out there will have the right to say to you, और अब उन लोगों का बिल्कुल सही कहते हैं वो, they have right to say to you, बिल्कुल सही बोलते हैं तुमसे। How is it you pretend to be Frenchman, कैसे हो तुम लोग, कैसे बहानेबाज हो, कैसे बहाना बनाते हो, you are Frenchman, आप फ्रेंचमैन हो, and you, you and yet you can neither speak nor write your own language, और जबकि ना तो तुम अपनी मदर टंग बोल सकते हो और ना ही लिख सकते हो ढंग से, तो कैसे तुम बहाना लगाते हो you are Frenchman, how can you say that you are Frenchman, but you are not the worst people, poor little French, लेकिन तुम ही नहीं हो गड़बड़, तुम ही ख़राब नहीं हो, poor little French. We have all a great deal to reproach ourselves with, हम सभी को इस पर अपने को धिक्कारने की ज़रूरत है, रिप्रोच करने की ज़रूरत है। क्यों? Your parents were not anxious enough to have you learn, क्योंकि तुम्हारे पेरेंट्स भी कभी चिंतित नहीं हुए, सीरियस नहीं हुए कि तुम, अ, सीखो। They preferred to put you to work on a farm और at the mills so as to have a little more money instead of sending you to school. वो क्या करते हैं, तुमको या तो फार्म में, फार्म में काम करने के लिए लगा देते हैं खेतों में, या मिल्स पर भेज देते हैं जिससे कि तुम कुछ पैसा कमा सको, as to have a little more money. And I, I have been to blame also, और मैं तुम्हारा टीचर, मुझे भी इसके लिए ब्लेम करना चाहिए, दोष देना चाहिए। क्यों? Have I not often sent you to water my flowers instead of learning your lessons? मैंने भी कई बार क्या किया, जाओ मेरे बागीचे में मेरे प्लांट्स को पानी दे दो बजाय तुम्हें तुम तुम्हारे चैप्टर्स कंप्लीट करने के लेसन के। And when I wanted to go fishing did I not just give you a holiday? और जब भी कभी मैं फिशिंग एंजॉय करना चाहता था, did I not give you a holiday? मैंने नहीं तुमको हॉलीडे दे दिया, जाओ आज नहीं पढ़ाएंगे। Then from one thing to another M Hamel went on to talk of the French language. और इसके बाद एक के बाद एक वो फ्रेंच लैंग्वेज पर बात करते रहे, saying that it was the most beautiful language of the world. और ये भी कहा कि फ्रेंच लैंग्वेज दुनिया की सबसे खूबसूरत लैंग्वेज है। The clearest, the most logical, बहुत ही साफ, बहुत ही लॉजिकल, That we must guard it amongst us, इसलिए हमको इसकी सुरक्षा करनी चाहिए, इसको सेफ रखना चाहिए। एंड नेवर फॉरगेट इट, हमें इसको कभी भूलना नहीं चाहिए। Because when a people are enslaved, as long as they hold fast to their language, it is as if they had the key to their prison. क्योंकि जब तक कभी मान लो अगर लोग गुलाम बन जाए, तो अगर उनके पास अपनी मदर टंग है, if they keep their mother tongue alive, तो ये समझ लीजिए this is as if they had the key to their prison. तो उनके पास एक तरह से अपनी आज़ादी का रास्ता लैंग्वेज होती है। यहाँ कहने का मतलब ये है कि we are united through our mother tongue. हम जो लोग हैं आपस में यूनाइट कैसे रहेंगे, आपस में पावरफुल कैसे रहेंगे, जब तक कि हम अपनी मदर टंग को, अपने कल्चर को पकड़ कर रखेंगे, तभी हम लोग आपस में यूनाइट रह सकते हैं। Then he opened a grammar and read us a lesson. फिर उन्होंने ग्रामर की बुक को खोला और हमारे लेसन्स को पढ़ा। I was amazed to see how well I understood it. आज तो मैं बहुत ही सरप्राइज था कि मैं हर चीज़ को बराबर समझ रहा था, क्लियरली समझ रहा था। All he said seemed so easy, so easy. जो भी कुछ मैम हेमल पढ़ा रहे थे वो मुझे बहुत आसान, बहुत ही आसान लग रहा था। I think too that I had never listened so carefully. अब मैंने सोचा शायद इससे पहले मैंने ध्यान से कभी सुना ही नहीं, और and that he had never explained everything with so much patience. और शायद इससे पहले हमारे टीचर ने भी इतने धैर्य से कभी किसी चीज़ को समझाया नहीं। तो यहाँ वो थीम क्लियर हो रही है कि whenever the students are attentive and serious and the teacher is also attentive and serious, so learning is done, hundred percent learning is done. तो इसलिए जब भी कभी हमको कुछ सीखना है तो स्टूडेंट्स को भी अपना हंड्रेड परसेंट देना होगा, सीरियस होना होगा, और उधर टीचर को भी अपना रोल प्ले करना होगा, उसको भी हंड्रेड परसेंट अपना देना होगा। Then the exact teaching will be done. It seemed almost as if the poor man wanted to give us all he knew before going away. अब ऐसा लग रहा था जैसे कि एम हेमल बेचारे वो ये चाहते थे कि जो भी कुछ वो जानते हैं जाने से पहले सब कुछ हमको दे दें। Give us all he knew before he going away and to put it all into our heads at one stroke. और चाहते थे कि एक ही बार में सब कुछ हमारे दिमाग में, हमारे माइंड में फिट कर दें। After the grammar we had a lesson in writing. Grammar के बाद हमारा राइटिंग में लेसन था। That day M Hamel had new copies for us. उस दिन एम हेमल ने हमारे लिए नई नई कॉपीज दी थी, written in a beautiful round hand, French Alsace, French Alsace. और उन सभी कॉपीज पर फ्रेंच एल्सेस, फ्रेंच एल्सेस लिखा हुआ था।
They looked like little flags floating everywhere in the school room. और वो सारी कॉपीज़ ऐसा लग रहा था जैसे कि हमारे जो फ्लैग्स थे वो चारों तरफ तैर रहे हैं वो रूम में। इतनी खूबसूरत हैंड राइटिंग में वो लिखा था। Hung from the rod at the top of our desk. You ought to have seen how everyone set to work. तुमको देखना चाहिए था, वो नज़ारा था देखने का कि हर आदमी कितना सीरियसली अपने वर्क पर अपनी राइटिंग में लगा था। And how quiet it was, और कितना शांति से सब लोग काम करते, कोई डिस्टर्बेंस नहीं। The only sound was the scratching of the pens over the paper. सिर्फ एक ही साउंड आ रहा था, पेन के लिखने का, पेपर पर लिखने का, स्क्रैच करने का। Once some beetles flew in but nobody paid any attention. तभी कुछ बीटल्स एंटर हुए क्लास में, बीटल्स एक इंसेक्ट्स को बोलते हैं, लेकिन nobody paid any attention to them. इस पर किसी का कोई ध्यान नहीं गया। Not even the littlest ones who worked right on tracing their fish hooks. जो छोटे बच्चे थे अक्सर वो डिस्टर्ब हो जाते थे, इधर उधर भागते थे। आज उनको भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा। वो अपना जो फिश हुक उनको ट्रेस करने के लिए दिया था छोटे बच्चों को, कलर करने के लिए, ट्रेसिंग करने के लिए, वो अपने उस काम में लगे थे। As if that was French too, जैसे कि वो भी सब फ्रेंच ही है जब वो फिश हुक अपना ट्रेस कर रहे थे। On the roof the pigeon cooed very low, और छत पर कबूतर कू कर रहे थे, बोल रहे थे, गुटरगू कर रहे थे। And I thought to myself, तभी एक मन में ख्याल आया, will they make them sing in German even the pigeons? क्या वो अब कबूतरों को या एनिमल्स को भी कहेंगे कि okay talk in German, sing in German? It is impossible. जैसा कि अब आपने यहाँ देखा कि nobody can take away your mother tongue और nobody can impose their language on you. ना तो कोई आपकी मदर टंग को छीन सकता है आपसे और ना ही कोई अपनी मदर टंग को आप पर इम्पोज कर सकता है। जैसे एनिमल्स के केस में है, अगर पिजन्स हैं या कोई भी एनिमल्स हैं, वो अगर अमेरिका में है तो भी वो उसी वे में साउंड प्रोड्यूस करेगा, अगर इंडिया में है तो भी उसी वे में साउंड प्रोड्यूस करेगा, अगर चाइना में है तो भी वो उसी साउंड में प्रोड्यूस करेगा। लाइक अ डॉग, अमेरिका में है तो भी बार्क करेगा, इंडिया में है तो भी भौंकेगा, चाइना में है तो भी भौंकेगा, रसिया में है तो भी भौंकेगा। उसकी लैंग्वेज सेम रहेगी, उसको कोई ना इम्पोज कर सकता है ना चेंज कर सकता है। In the same manner human being के भी साथ ये होता है कि हम किसी की मदर टंग को ना ले सकते हैं, ना ही हम अपनी मदर टंग, जो जिस एनवायरनमेंट में जो मदर टंग सीख लेता है वो उसकी मदर टंग होती है।
Whenever I looked up from my writing, I saw M. Hamel sitting motionless in his chair and gazing first at one thing, then at another. जब भी मैं ऊपर देखता तो मैं एम हेमल को मोशनलेस सिटिंग, बहुत ही सीरियसली चेयर पर बैठे हुए देखता और वो इधर उधर देख रहे थे, घूर रहे थे, gazing at first at one thing, कभी इस चीज़ को गौर से देख रहे थे, कभी दूसरी चीज़ को, as if he wanted to fix in his mind just how everything looked in that little school room. जैसे कि वो चाहते थे कि हर चीज़ को अपने माइंड में फिक्स कर लें कि इस स्कूल में, इस रूम में चीज़ें किस तरह से फिक्स थी। फैंसी, बड़ा ही अजीब था। For forty years he had been there in the same place. पिछले चालीस साल से वो एक ही क्लास में एक ही जगह थे। With his garden outside the window and his class in front of him. Window के बाहर गार्डन और उसके सामने उनकी class. Just like that, only the desk and benches had been worn smooth. सिर्फ सारी चीज़ें एज, एज it is थी, सिर्फ डेस्क और बेंचेस यूज़ करने से फोर्टी ईयर्स में घिस गई थी, चिकनी हो गई थी। The walnut trees in the garden were taller, जो अखरोट के पेड़ उन्होंने गार्डन में लगाए थे वो लंबे हो गए थे। And the hop vine that he had planted himself, और एक होप वाइन की बेल जो उन्होंने खुद लगाई थी, twined about the windows to the roof, वो लिपटते हुए विंडोज से रूफ तक पहुंच गई थी। How it must have broken his heart to leave it all. उनका दिल कितना दुख रहा होगा, दुखा होगा कि टूट गया था उनका दिल कि अब उनको इन सबको छोड़कर जाना है। पुअर मैन, बेचारे। To hear his sister moving about in the room above, और ऊपर उनकी सिस्टर जो मूवमेंट कर रही थी उसकी आवाज़ें आ रही थी। पैकिंग देयर ट्रंक्स, वो पैकिंग में लगी थी। For they have, they must leave the country next day, उनको दूसरे ही दिन उस देश को छोड़कर जाना था, विलेज को छोड़कर जाना था। But he had the courage to hear every lesson to the very last, लेकिन फिर भी उनमें हिम्मत थी कि वो हर किसी के पाठ को, लेसन को लास्ट तक सुनना चाहते थे। After the writing he had a lesson in history. Writing के बाद हमको हिस्ट्री में चैप लेसन दिए गए। And then the babies chanted their ba be B बो बू, और इसके बाद छोटे बच्चों की बारी आई जिनको अल्फ़ाबेट सुनाने थे, जैसे ए बी सी डी छोटा बड़ा होता है, ऐसी ये फ्रेंच अल्फ़ाबेट थे। Down there at the back of the room old Hauser had put on his spectacles. उसी रूम में पीछे कौन बैठा था? ओल्ड हॉजर, बूढ़ा जो कभी स्कूल नहीं गया था, वो भी उस प्राइमर की book, holding his primer in both hands, दोनों हाथों में उस बुक को पकड़ा था, अपना उसने मोटा ग्लास स्पेक्टिकल्स लगाया और वो भी उन बच्चों के साथ शुरू हो गया। Spelled the letters with them.
You could see that he too was crying आप देख सकते थे कि वो भी एक तरह से रो रहा था। His voice trembled with emotion उसकी आवाज़ इमोशन से कपकपा रही थी। वो भी दुखी हो रहा था। And it was so funny to hear him that we all wanted to laugh and cry और उसकी उस आवाज़ को सुनकर हमको बड़ी उसकी अजीब फ़नी आवाज़ थी। हम सब हंसना चाहते थे, रोना चाहते थे। Ah how well I remember it that last lesson मैं बहुत अच्छी तरह से आज भी उस अपने आखिरी लेसन को याद करता हूँ। All at once the church clock struck twelve तभी बाहर चर्च की बारह बजे की घंटा बजा। Then the Angelus ये एक चर्च सर्विस को प्रेयर को बोलते हैं। At the same moment the trumpets of the Prussians returning from drill और उसी टाइम पर प्रुशियन सोल्जर्स के ट्रम्पेट की आवाज़ आई, उनके बाजी की आवाज़ आई, क्योंकि वो ड्रिल से वापस आ रहे थे। साउंडेड अंडर आवर विंडोज़ हमारी विंडो के नीचे से आवाज़ आ रही थी, यानी वो वहाँ से पास आउट हो रहे थे। M Hamel stood up very pale M Hamel एकदम खड़े हो गए। बहुत ही सीरियस थे, बहुत ही क्वाइट थे, सीरियस थे, दुखी थे। In his chair I never saw him look so tall मैंने कभी भी उनको इतना सीरियस, इतना गंभीर नहीं देखा। माय फ्रेंड्स सेड ही मेरे दोस्तों, मेरे अजीज़ों, बोले वो आई आई मैं मैं बट समथिंग चोक्ड हिम लेकिन उनका गला रुंध गया, बोल नहीं पाए। He could not go on नहीं बोल पाए। Then he turn to the black board वो सीधा बोर्ड की तरफ मुड़े। Took a piece of chalk एक चौक ली bearing on with all his might पूरी ताकत से उन्होंने इस बोर्ड पर बड़े बड़े अक्षरों में he wrote as large as he could बड़े बड़े अक्षरों में लिख दिया Vive la France long live France France अमर रहे, फ्रांस कभी खत्म नहीं हो सकता। Then he stopped and leaned his head against the wall रुक गए और दुखी मन से दीवार के सहारे अपना सर झुका लिया। एंड विदाउट अ वर्ड बिना कुछ बोले हुए he made a gesture to us with his hand हाथ से ही हमको इशारा किया जेस्चर दिया। School is dismissed you may go school ख़त्म हुआ, आप जा सकते हैं। तो ये था आज का लास्ट लेसन। ऐसे ही और लेसन्स के लिए आप बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और आने वाले वीडियोस में हम आपको इस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चंस के आंसर को लिखना सिखाएंगे। कैसे हम किन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को हम अपने आंसर्स में इंक्लूड करेंगे और उनके आंसर्स को सिंपल लैंग्वेज में लिखेंगे। तब तक के लिए आप बने रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वेट कीजिए हमारे अगले वीडियोस का।